आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ब्लिस लाइव एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले तो प्ले स्टोर के अंदर जाना होगा और प्ले स्टोर में जाने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। उसके बाद इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले पाएंगे। उसके बाद इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह आपको देखने हैं तो वो भी यहाँ पर आप कंप्लीटली देख पाएंगे। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, गूगल का एंड वन क्लिक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो किसी से भी आप जो है क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। मैं वन क्लिक रजिस्ट्रेशन करके फटाफट से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेता हूँ। अब गए जैसे ही यहाँ पर आप साइन इन करेंगे, साइन इन करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने होम पेज में बहुत सारे फ्रेंड के यहाँ पर जो प्रोफाइल आ जाएंगे। अब इस एप्लीकेशन के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर आप ऑनलाइन फ्रेंड बना सकते हो और उनके साथ चैट कर सकते हो, कॉल वगैरह कर पाएंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे ये जो ऑप्शन आपको मिल जाएगा, सबसे ऊपर की साइड में दो कैटेगरी मिलेगी, एक ये वाली और उसके बाद नियर बाय वाली कैटेगरी भी है, जिसके अंदर आप देखेंगे कि आपके नियर में जितने भी ऑनलाइन रहेंगे इस ऐप के अंदर वो सारे यहाँ पर हमारे सामने जो आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप उनके साथ चैट वगैरह करना चाहते तो आप जो कर पाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि हमें जो है नीचे की साइड में आप देखेंगे तो हमें एक ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा होगा, मैं आपको बता देता हूँ, जिसके अंदर आप देखेंगे हॉट कैटेगरी है, उसके बाद शो वाला ऑप्शन मिलेगा। इसके ऊपर हम टैप करेंगे तो बहुत सारे ऑनलाइन जितने भी फ्रेंड रहेंगे उनकी जो प्रोफाइल रहेगी वो यहाँ पर हमारे सामने आ जाएगी। स्क्रॉल करते देखते रहेंगे, यहाँ पर हमें जो अलग अलग यहाँ पर प्रोफाइल हमारे सामने आ जाएगी, ठीक है। यहाँ से भी किसी भी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करके आप जो डायरेक्टली चैट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, ये भी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद देखेंगे थर्ड वाला, जिसमें आपको मैसेज का ऑप्शन मिलेगा। जो भी इस एप्लीकेशन के अंदर आपको मैसेज करेगा वो भी इस लिस्ट के अंदर जो आ जाएगा और आप किसी को करेंगे तो वो भी इस लिस्ट के अंदर आपको जो मिल जाएंगे। लास्ट वाला ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर माइन, इसके अंदर आप अपनी प्रोफाइल देख पाएंगे और यहाँ पर VIP, diamonds, my present, visitors, ये सारे ऑप्शन इसके अंदर आपको जो मिल जाएंगे, ठीक है। अब गाइस अगर आप जो किसी से चैट करना चाहते हो तो किस तरह से करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम जो है हॉट में यहाँ पर कोई भी प्रोफाइल ओपन करेंगे, एक जैसे फॉर एग्जांपल ये वाली प्रोफाइल यहाँ पर हम ओपन करेंगे। अब इसके साथ अगर हमें चैट करना है तो यहाँ पर नीचे की साइड में देखेंगे हेलो वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम जो है इनके साथ चैट करना चाहते हैं तो यहाँ से हम जो चैट कर पाएंगे, ठीक है। फिर से एक बार इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम जो है चैट कर पाएंगे, ठीक है। चैट करने के लिए यहाँ पर हमारे पास जो है इसका जो सब्सक्रिप्शन होना चाहिए, जिससे यहाँ पर हम जो है सब्सक्रिप्शन मैसेज वगैरह यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। सब्सक्रिप्शन लेने के बाद यहाँ से कॉल भी कर पाएंगे और वीडियो कॉल भी यहाँ पर आप जो कर पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपको वीडियो कॉल करना है तो इसके ऊपर टैप करेंगे तो वीडियो कॉल का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे आपको जो इसका वीआईपी प्लान परचेस करना होगा तभी यहाँ पर आप जो वीडियो कॉल कर पाएंगे, ठीक है। अब गाइज इस एप्लीकेशन को यूज़ करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैं आपको कोई भी रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, कोई भी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन है इसका एजुकेशन पर्पज़ के लिए मैं जो है रिव्यू कर रहा हूँ कि कैसे इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है। रिचार्ज करना नहीं करना ये पूरी तरह आप पर डिपेंड करेगा, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से यहाँ पर जो रिचार्ज करेंगे, कॉल करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हम जो इसे बैक करेंगे।
बैक करने के बाद यहाँ पर हम देखेंगे कि अगर जो है यहाँ से कॉल करना है, चैट करना है, तो इस तरह से आप कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें जो दूसरा ऑप्शन है मैं आपको बता देता हूँ, ये जो ऑप्शन है शो वाला, ठीक है, इसके ऊपर हम टैप करेंगे तो इसके अंदर अलग अलग बहुत सारी प्रोफाइल आ जाती है। इसमें भी अगर कॉल करना है तो वो सेम प्रोसेस है, यहाँ से कॉल एंड चैट का ऑप्शन यहाँ पर आपको जो मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।